Okay, इस सेशन के अंदर हम स्टार्ट करेंगे कि database क्या है। तो सबसे पहले database का कॉन्सेप्ट हमारे पास, हम क्यों यूज करते हैं इसको या ये है क्या। A database is a collection of related data which represents some aspect of the real world. अब देखिए हमारे पास database क्या है, एक कलेक्शन है रिलेटेड डेटा की। बात समझ में आ रही है, रिलेटेड। अब रिलेटेड का मकसद क्या होता है? अब रिलेटेड डेटा आप समझ लो कि जब भी आप किसी भी तरह की database बनाएंगे तो उस पर हम टेबल्स बनाते हैं। क्या बनाते हैं? टेबल्स। और किसी भी तरह की टेबल में आपको उसी टेबल का डेटा रखना है। सपोज आप अगर टेबल बना रहे हैं प्रोडक्ट्स के लिए तो आपको इंफॉर्मेशन किसकी रखनी है? प्रोडक्ट्स की। अगर आप इंफॉर्मेशन रख रहे हैं कस्टमर्स की टेबल के अंदर तो सिर्फ इंफॉर्मेशन किसकी होनी चाहिए? कस्टमर्स की। कॉन्सेप्ट क्लियर है? या अगर मैं टेबल बना रहा हूं स्टूडेंट्स के डेटा के लिए तो इंफॉर्मेशन किसकी होनी चाहिए? सिर्फ स्टूडेंट्स की। ऐसे नहीं हो कि आप उसके अंदर इंफॉर्मेशन रख रहे हैं मैनेजर्स की। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि जो भी डेटा आप स्टोर करेंगे वो क्या होगा? रिलेटेड होगा। ठीक है, तो database क्या है? एक कलेक्शन है रिलेटेड डेटा की। रिलेटेड डेटा की कलेक्शन जो क्या करती है? रिप्रेजेंट करती है रियल वर्ल्ड को। अब रियल वर्ल्ड हमारे पास, अब ऐसा समझो रियल वर्ल्ड के अंदर भी तो हमारा बहुत सारा डेटा क्रिएट होता है ना, लेकिन डिजिटल वर्ल्ड जिसमें हमारे सॉफ्टवेयर की बात आ जाती है, इसमें जितना भी डेटा किसी भी तरह की एप्लीकेशन, चाहे वो डेस्कटॉप एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन है या वेब एप्लीकेशन है, ये जितना भी डेटा आपके क्रिएट करती है उनके लिए हमारे पास क्या होता है? databases होते हैं। सही है। इन databases को यूज करके या इनको बना के हम उन तकरीबन सॉफ्टवेयर्स के डेटा को क्या करते हैं? ऑर्गेनाइज करते हैं या उनको स्टोर करते हैं ताकि हम इजीली उसको एक्सेस कर सकें, मैनेज कर सकें, उस पर ऑपरेशन परफॉर्म कर सकें। A database system is designed to build and populated with data for a certain task. अब किसी भी तरह के टास्क को परफॉर्म करने के लिए हम क्या करते हैं? database सिस्टम्स को डिजाइन करते थे या उनको यूज करते थे। अच्छा, उसके बाद a database is an organized collection of data. ये वही बात हो गई जो आपकी यहाँ पे है एज it is कि ये हमारे पास क्या है? ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन है किसकी? डेटा की, जो जनरली स्टोर एक्सेस करने के लिए यूज करते हैं। यानी हमारे पास database को आप क्या कहते हैं? एक ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन है डेटा की, जो जनरली किस लिए होती है? उसी डेटा को स्टोर करना और एक्सेस करना, लेकिन किस वे में? Electronically from a computer system. अब अगर मैं दूसरे वर्ड्स में बताऊं तो बेटा database हमारे पास एक कंप्यूटराइज्ड रिकॉर्ड कीपिंग सिस्टम।
सही है? यानी आप अपने कंप्यूटर्स के अंदर जितना भी डेटा रखते हैं, ठीक है, उसके लिए बेहतर अप्रोच आपका क्या है? database. सही है? database के थ्रू अगर आप डेटा स्टोर करेंगे, उसको एक्सेस करेंगे, अपडेट करेंगे, डिलीट करेंगे, तो वो एक एफिशिएंट वे है डेटा को रखने का, डेटा को एक्सेस करने का। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया? उसके बाद the database is the organized collection of structured data to make it easily accessible. हमारे पास database क्या है? एक ऑर्गेनाइज्ड कलेक्शन है स्ट्रक्चर्ड डेटा की। अब यहां पे डेटा हमारे पास टेबल्स में होता है, मैं पहले भी बता चुका, यानी आपका डेटा रोज इन कॉलम्स के फॉर्म में स्टोर होगा, स्ट्रक्चर होगा कोई स्पेसिफिक उसका, ठीक, ताकि आप इजीली क्या कर सको, उसको एक्सेस कर सको, मैनेज कर सको और अपडेट कर सको। In uh, simple words, you can say a database is a database in a place where the data is stored. Simple word में क्या है? Database एक storage area है, that's it. Concept clear है बेटा? उसके बाद in database you can organize data into tables, rows and columns and index it to make it easier to find a relevant information. यानी हम क्या करते हैं, इसी database के अंदर डेटा को स्टोर करते हैं in the form of tables, rows and columns, और हम इस पे इंडेक्सेस अप्लाई कर देते हैं। बेटा आपके पास बुक होता है, उसमें इंडेक्सेस होते हैं, सही है? इंडेक्सेस क्यों लगाते हैं? ताकि आप किसी भी स्पेसिफिक पेज पे जाने के लिए आपको क्या मिल जाए, एक इंडेक्स मिल जाए। इसी तरह database के अंदर एक कॉन्सेप्ट है इंडेक्सेस का, जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, आपके किसी भी डेटा को जल्दी से क्या करते हैं, सर्च कर पाते हैं या आप एक्सेस कर पाते हैं by the help of indexes. उसके बाद मेन पर्पस क्या है databases का? The main purpose of the database is to operate a large amount of information by storing, retrieving and managing data. Concept clear हो गया कि हम जब आपके इस मेन पर्पस को देखते हैं, database को बनाने का मकसद क्या है, तो बेटा हमारे पास हम लार्ज अमाउंट ऑफ databases के जहां आप समझ लो इंफॉर्मेशन को जब आप स्टोर करना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे पास किसका होना लाजमी है, databases का। अब मैं एक थोड़ा सा बता देता हूं क्या है। इन आपके databases से पहले कुछ हमारे पास फ्लैट फाइल सिस्टम्स की अप्रोच होती थी या फाइल सिस्टम्स की अप्रोच होती थी जिसको हम यूज करते थे, यानी हम तकरीबन डेटा फाइल्स में रखते थे। किस में रखते थे बेटा?
फाइल्स में। फिर उन नंबर ऑफ फाइल्स के अंदर हम जब डेटा रखते थे तो लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा को रखने का हमारे पास एक अवेलेबिलिटी तो थी, लेकिन उस डेटा के अंदर बहुत सारे मसले होते थे। ना हम इजीली डेटा को एक्सेस कर पाते, ना हम इजीली डेटा को रिलेट कर पाते, ना हम इजीली डेटा को आप समझ लें डुप्लीकेशन से रोक पाते, ना हमारे पास कुछ और बहुत सारे फीचर हैं जिनको ये सपोर्ट आपके नहीं करते थे। कौन? File based system. तो जिसकी वजह से क्या बने? डेटाबेस सिस्टम, जो आपकी is a problem की सॉल्यूशन है if you are going to compare database system with a flat file system. ठीक है जी।